आप सभी का Super Concept Classes में स्वागत है। जो जो आप लोग इस साल क्लास ट्वेल्थ का एग्जाम दिए हैं, ये वीडियो आपके लिए है। चाहे आप किसी भी स्ट्रीम से हो, आप आर्ट्स से हो, साइंस से हो या फिर कॉमर्स से हो, आपको ये वीडियो पूरा देखना है। देखो CUET UG जो हमारा 2024 में जो एग्जाम होने वाला है, इसको लेकर नोटिफिकेशन आ गया है। यहाँ पर देखो ये जो नोटिफिकेशन है, इसमें साफ साफ बताया गया है कि आप लोगों का फॉर्म भरने का लास्ट डेट कब तक है, किस प्रकार से आप फॉर्म को भरोगे, ए टू जेड यहाँ पर जो जानकारी है यहाँ पर मैं आपको देने वाला हूँ। देखो बात यहाँ पर सिंपल है, जैसे कि आप इस साल क्लास ट्वेल्थ का एग्जाम दिए हैं, अगर आप आगे चाहे आप बीए करना चाहते हैं, चाहे आप बीएससी करना चाहते हैं, चाहे आप बीकॉम करना चाहते हैं या फिर आप बीसीए करना चाहते हैं, तो आपको भाई CUET का एग्जाम देना पड़ेगा। झारखंड के किसी भी कॉलेज में एडमिशन लीजिए, किसी भी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लीजिए, तो आपको CUET का एग्जाम देना पड़ेगा। अगर आप नहीं जानते हैं तो मैं आपको बता देता हूँ, ये जो CUET का एग्जाम होता है ये आपका कंप्यूटर में एग्जाम होगा, मतलब कंप्यूटर बेस्ड आपका टेस्ट होने वाला है, सीबीटी वाला होगा। कौन कौन सा सब्जेक्ट होगा आगे आपको डिटेल में सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। इसके लिए हम लोगों ने क्या किया है, आपके लिए एक व्हाट्सएप चैनल बनाया है और एक यूट्यूब का चैनल बनाया है, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप लोग चले जाओ वहां पर और फटाफट उस चैनल को Subscribe कर लो, क्योंकि आगे आपका CUET का तैयारी, ग्रेजुएशन का तैयारी, आपका चाहे कोई सा भी ऑनर्स लो, बीए, बीएससी, बीकॉम कुछ भी करो, हर एक चीज़ का जो तैयारी होगा उसी चैनल पे कराया जाएगा। इसलिए आप उस चैनल में पक्का से पक्का जुड़ जाओ और व्हाट्सएप वाला जो चैनल है उस पर भी जुड़ जाओ, क्योंकि वहाँ पर आपको पीडीएफ नोट्स वगैरह मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा। देखो यहाँ पर आप देख सकते हो, ये आज का अभी गर्मा गर्म अपडेट है। आप देख सकते हो 27 फरवरी 2024 यहाँ पर लिखा हुआ भी है। पब्लिक नोटिस आप देख लो, ये CUET UG का है। ये CUET UG, UG मतलब अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स जिसको बोलेंगे। आप झारखंड के किसी भी, आप चाहो सेंट्रल यूनिवर्सिटी में एडमिशन लो या फिर कोई सा भी जो नॉर्मल जो यूनिवर्सिटी है, अगर आप ये हर एक चीज़ में कोई सा भी यूनिवर्सिटी में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हो भाई, तो आपको CUET का एग्जाम देना पड़ेगा। देख लो क्या यहाँ पर नोटिस है और क्या क्या इंपॉर्टेंट डेट्स है, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए। देख लो क्या है यहाँ पर, इसको आप देख लो, चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट भी लेकर रख सकते हो। क्या है कि online submission of application form, आपका ये जो application form जो अप्लाई हो रहा है 27 फरवरी से आपका शुरू हो रहा है और ये 26 मार्च तक होगा, 26 मार्च तक होगा। और देखो हड़बड़ा के आपको फॉर्म नहीं भरना है, हड़बड़ा के आपको फॉर्म नहीं भरना है। आप लोग मुझे फॉलो करना, मैं आपको बताऊंगा। क्योंकि देखो भाई CUET में होता क्या है, आप एक चीज़ जान लो, क्योंकि यहाँ पर जो सब्जेक्ट आप भरोगे ना, देखना कोई कोई यूनिवर्सिटी में मात्र एक ही सब्जेक्ट मांगता है, कहीं कहीं पर दो सब्जेक्ट मांगता है, कहीं कहीं पर तीन सब्जेक्ट मांगता है, कहीं कहीं पर चार पाँच छः सब्जेक्ट भी मांग देता है। तो भाई यूनिवर्सिटी के ऊपर डिपेंड करता है कि कौन सी यूनिवर्सिटी में कितना सब्जेक्ट मांगा जाएगा। इसलिए मैं बोल रहा हूँ पहले ही कि आपको हड़बड़ा के फॉर्म नहीं भरना है। एक एक करके मैं आपको स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ बता दूंगा, कैसे होगा, क्या होगा, कहाँ से होगा, सब कुछ मैं आपको समझा दूंगा, सब कुछ समझा दूंगा। अभी आपके पास बहुत समय है, 27 फरवरी से यहाँ पर फॉर्म भराना शुरू हो रहा है, 26 मार्च तक आपका फॉर्म भराएगा।
ये आपके लिए पूरी तरीके से भाई नया चीज़ है, पूरी तरीके से नया चीज़ है और ये पिछला साल से ही लागू हुआ है। और पिछला साल इसके ऊपर हमने बहुत सारा वीडियो बनाया है, तो मुझे सब कुछ पता है। बहुत सारे बच्चों का तो मैंने खुद फॉर्म भर दिया था, उन लोग गलती भर दिए थे, लास्ट डेट था, वो लोग फ़ोन कर करके, कॉल कर करके, मैसेज कर करके मेरे से फॉर्म भरवाए थे। भाई टेंशन मत लो, मैं आपको विस्तार पूर्वक सब कुछ बता दूंगा कैसे क्या करना है क्या नहीं करना है। देख लो यहाँ पर जो यहाँ पर जैसे कि पेमेंट वगैरह करने का जो फी वाला जो आपका है, चाहे आप क्रेडिट कार्ड से करो, डेबिट कार्ड से करो, नेट बैंकिंग से करो, यूपीआई से करो, इसके लिए लास्ट डेट है 26 मार्च 2024। मतलब समझो ना 26 मार्च तक आपके पास लास्ट डेट है, इतना तक आपको भाई कंप्लीट कर देना है। उसके बाद देखो करेक्शन के लिए भी देता है, करेक्शन के लिए अगर आपको लगता है हमें सुधार करेंगे, कोई चीज़ को करेक्शन करना है हमें, तो उसके लिए भी देखो यहाँ पर 28 मार्च से लेकर 29 मार्च तक का आपको समय दिया गया है। 28 मार्च से लेकर 29 मार्च तक का आपको यहाँ पर समय दिया गया है। फॉर्म वगैरह आपने सब कुछ भर दिया। इसके बाद क्या होगा, आपका किस सिटी में मतलब किस शहर में आपका एग्जाम होगा, ये सबसे पहले अनाउंसमेंट होता है और ये आपका होगा 30 अप्रैल 2024 को। देख लो 30 अप्रैल को आपको पता चल जाएगा कि आपका किस शहर में एग्जाम होने वाला है, किस शहर में आपका एग्जाम होने वाला है। इसके बाद आगे देखो, बात करें एडमिट कार्ड का, तो एडमिट कार्ड कब से डाउनलोड होगा, तो एडमिट कार्ड आपका डाउनलोड होगा जो मई का जो सेकंड सप्ताह होगा, सेकंड वीक ऑफ मई, ठीक है, मई का जो दूसरा सप्ताह होगा, मई के दूसरे सप्ताह में क्या होगा भाई, यहाँ पर मई के दूसरे सप्ताह में क्या होगा, आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। डेट ऑफ एग्जामिनेशन, अगर एग्जाम के डेट का बात करें तो आपका एग्जाम होगा यहाँ पर 15 मई से 31 मई तक, 15 मई से 31 मई तक, मतलब इतना दिन आपका एग्जाम चलेगा। 15 मई से लेकर 31 मई तक आपका एग्जाम चलेगा। इस बीच कभी भी आपका एग्जाम हो सकता है, इस बीच कभी भी आपका एग्जाम हो सकता है, क्योंकि भाई लंबा चौड़ा चलता है, 15 दिन 16 दिन आपका एग्जाम चलता है, ठीक है, 15-16 दिन आपका एग्जाम चलता है, तो इतना दिन आपका एग्जाम चलेगा। कोई नहीं, जो तैयारी होगा तैयारी मैं आपको करवा दूंगा, बहुत समय बचेगा। इसमें देखो आपका ना, इसमें आपका जैसे कि जनरल पेपर भी होता है, जनरल पेपर मतलब समझो जिसमें आपका मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस इस प्रकार से होगा, ये सब भी होता है। तो भाई आपको तैयारी तो करना पड़ेगा, आपको तैयारी करना पड़ेगा। आगे देखो, आगे यहाँ पर हमारा क्या है, तो डेट ऑफ एग्जामिनेशन मैंने आपको बोल ही दिया। बात करें अगर हम लोग यहाँ पर बात करें अगर डिस्प्ले ऑफ क्या है, जो आंसर की, आंसर की वगैरह फिर आएगा बाद में, जो कि इसके वेबसाइट से हमें बाद में पता चल जाएगा। और यहाँ पर डेट ऑफ एग्जामिनेशन तो मैंने आपको बता ही दिया कि 15 मई से 31 मई के बीच आपका यहाँ पर कभी भी एग्जाम हो सकता है। आगे चलो, आगे देखो कि यहाँ पर कुछ और चीज़ों के बारे में बताया गया है। ये जो CUET का जो एग्जाम होता है ना, CUET का जो एग्जाम होता है, इसमें टोटल 33 भाषा होता है, मतलब 33 लैंग्वेजेस इसमें होते हैं। 33 भाषा में सब कोई सा भी रख सकते हो। मैं आपको बताऊंगा, टेंशन मत लो, इसलिए हड़बड़ा के कुछ भरना नहीं है आपको। तो 33 भाषा होगा, यहाँ पर आपका 27 सब्जेक्ट्स होंगे, जो ऐसे जो सब्जेक्ट्स होते हैं 27 सब्जेक्ट्स होंगे, और थर्टी थ्री, थर्टी थ्री आपका यहाँ पर भाषा का होगा। देखो जो आपका लैंग्वेज वाला जो पेपर होगा ना, जो आपका लैंग्वेज वाला जो पेपर होगा, ठीक है, या फिर लैंग्वेज वाला पेपर बोलो या फिर जो सब्जेक्ट वाला जो होगा, जो सब्जेक्ट वाला होगा मतलब जनरल वाला छोड़ के, जनरल छोड़ के, मतलब मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस जो होगा उसको छोड़ के बाद बाकी जो आपका लैंग्वेज पेपर होगा या फिर जो आपका सब्जेक्ट वाला जो होगा, चाहे आपका मैथ हो, chemistry हो, फिजिक्स हो, हिस्ट्री हो, ज्योग्राफी हो, अकाउंटेंट्स हो, इकोनॉमिक्स हो, कुछ भी हो, तो इसमें क्या होता है, इसमें टोटल पचास क्वेश्चन रहता है, ठीक है। इसमें क्या होता है, टोटल पचास क्वेश्चंस रहते हैं और पचास में से आपको मात्र चालीस क्वेश्चंस का ही आंसर देना होता है। आगे मैं आपको विस्तार से बता दूंगा क्या होता है, कैसे होता है, कहाँ से होता है, सब कुछ क्वेश्चन वगैरह सब कुछ मैं आपको व्हाट्सएप पे प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। तो पचास क्वेश्चन में से आपको चालीस क्वेश्चन का आंसर देना होता है और जो आपका जनरल टेस्ट पेपर होता है इसमें साठ क्वेश्चन रहेगा और साठ में से आपको मात्र पचास क्वेश्चन का ही आंसर देना है। मतलब यहाँ से भी आपको दस क्वेश्चन का डिस्काउंट और यहाँ से भी आपको दस क्वेश्चन का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो कुछ क्वेश्चन का डिस्काउंट इस प्रकार से आपको मिलेगा। और देखो यहाँ पर कौन कौन से लैंग्वेज पेपर का हमारा यहाँ पर एग्जाम होता है, आप देख सकते हो। देख लो ये सारे लैंग्वेज पेपर है, ये सब लैंग्वेज है, इंग्लिश, हिंदी, ठीक है, ये सब आप देख लो, ये सब आपका लैंग्वेज पेपर हो गया और ये सब सब्जेक्ट हो गया। अकाउंटेंसी है, एग्रीकल्चर है, एंथ्रोपोलॉजी है, बायोलॉजी है, बिजनेस स्टडीज है, chemistry है, तो कुछ इस प्रकार से आपका है। और साथ ही साथ यहाँ पर आपका एक होने वाला है जनरल टेस्ट, ठीक है, क्या होगा, जनरल टेस्ट। तो देखो कुछ इस प्रकार से आपका होगा। और यहाँ पर देख लो, यहाँ पर क्या है कि list of cities outside India for CUET, ये तो छोड़ो, ये तो ये तो अलग चीज़ हो गया, ये सब आपको देखना नहीं है, ये सब आपको देखना नहीं है। तो कुछ भी जो जानकारी होगा ना, कुछ भी जो जानकारी होगा मैं आपको आगे सब कुछ बता दूंगा, क्या है क्या नहीं, कैसे क्या करना है। लेकिन हाँ भाई, मैं आपको एक ही बात बता दे रहा हूँ, आप एक काम करो, आप लोग क्या करो, नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट करके बता दो कि आपको कौन से यूनिवर्सिटी पे एडमिशन लेना है, आपको कौन से यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेना है, कौन से यूनिवर्सिटी में आपको एडमिशन लेना है, आप मुझे बता दो, आप मुझे बता दो, क्योंकि उसी के रिगार्डिंग मैं आपको वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा और एक एक करके बताऊंगा कि आपको कौन से यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन ले रहे हो। जब मुझे पता चल जाएगा तो मैं आपको बता दूंगा कि आपको कितने सब्जेक्ट रखने हैं और कौन-कौन से सब्जेक्ट रखने हैं जिससे आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा, ठीक है। तो चलो ये रहा हमारा आज का वीडियो, आप लोग फटाफट चैनल को Subscribe कर लो और व्हाट्सएप पे जुड़ जाओ। तो हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, जय हिंद।